हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि एम एस वर्ड की फ़ाइल को JPEG फॉर्मेट में कैसे ऑफलाइन चेंज किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में सीखेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एम एस वर्ड यहाँ पे ओपन करेंगे। ये एम एस वर्ड हमने ओपन किया। ओपन करने के बाद यहाँ पे हम डॉक्यूमेंट कमांड लिखेंगे इज़ इक्वल टू, ये हमने यहाँ पे डॉक्यूमेंट कमांड लिखी। अब ये जो फाइल है, इस फाइल को हमने JPEG फॉर्मेट में चेंज करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे फाइल पे जाएंगे। फाइल टैब पे जाने के बाद प्रिंट पे जाएंगे। प्रिंट पे जाने के बाद ये फाइल यहाँ पे शो हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या है, हम इसको जूम करेंगे। ये जूम की, जूम करने के बाद यहाँ पे सर्च में हम लिखेंगे स्नैपिंग टूल। ये देखो स्नैपिंग टूल यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये स्नैपिंग टूल यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद क्या करना है, हमने यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है। ये जो न्यू लिखा हुआ है यहाँ पे क्लिक करेंगे। न्यू पे क्लिक करने के बाद इसको सेलेक्ट करना है। जैसे ये हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद ये सेलेक्ट हो गया। अब क्या करेंगे, हम इसको सेव करेंगे। तो सेव करने के लिए फाइल टैब पे जाएंगे। फाइल टैब पे जाने के बाद सेव एज पे जाएंगे। सेव एज पे जाने के बाद ये जो है फाइल नेम, यहाँ पे फाइल नेम देंगे। जैसे सपोज करो कोई भी फाइल नेम यहाँ पे दे दिया, अमित, ये फाइल नेम दिया। देने के बाद यहाँ पे सेव एज टाइप, ये देखो सेव एज टाइप पे यहाँ पे PNG फॉर्मेट दिया गया है, GIF file दिया गया है, JPEG फाइल यहाँ पे लिखा हुआ है। तो हमने क्या करना है, एम एस वर्ड की फ़ाइल को JPEG file format में चेंज करना है। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। अब ये फाइल जो अमित नाम की फ़ाइल है, इस फाइल को कहाँ पे हमने सेव करना है, तो ये डॉक्यूमेंट दिया गया है, डेस्कटॉप पे सेव करनी है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। सपोज करो हमने यहाँ पे डेस्कटॉप पे क्लिक किया। डेस्कटॉप पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेव पे क्लिक किया। सेव पे क्लिक करने के बाद यहाँ से इसको बंद कर देंगे, इसे भी हम यहाँ से बंद कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे सेव करना है तो सेव करेंगे, नहीं तो don't save यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये जो अमित नाम की फ़ाइल है यहाँ पे आ गई है। ये अमित यहाँ पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद ये जो है JPEG file format में ये फ़ाइल चेंज हो गई है।
तो इस तरह से हम यहाँ पे एम एस वर्ड की फ़ाइल को JPEG फॉर्मेट में चेंज कर सकते हैं। अगर हम ये देखना चाहते हैं कि ये JPEG फॉर्मेट में चेंज हुई है या नहीं हुई है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको बंद करेंगे। बंद करने के बाद यहाँ पे फाइल के ऊपर राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे प्रॉपर्टी पे क्लिक करेंगे। प्रॉपर्टी पे क्लिक करने के बाद ये देखो types of file JPEG file, तो ये जो फाइल है ये JPEG file format में चेंज हो गई है। इसके बाद इसको यहाँ से ओके करेंगे। तो इस तरह से हम एम एस वर्ड की फ़ाइल को JPEG file format में ऑफलाइन सेव कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि कैसे एम एस वर्ड की फ़ाइल को JPEG file format में चेंज किया जाता है और वो भी ऑफलाइन। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।